नमस्कार आदाब, इस वक्त मैं मौजूद हूँ जनपद जौनपुर के केराकत विकास खंड के नई बाजार चौकियाँ ग्राम सभा में। मैं आपको बता दूं, यहाँ पर दो तीन दिन पहले एक वीडियो वायरल हुआ था जो खड़ंजा को यहाँ इंटरलॉकिंग किया जा रहा था। कुछ गांव वालों ने उस खड़ंजा को उखाड़ के ईंट फेंक रहे थे। यहाँ पे मेरे साथ मौजूद हैं पप्पू जी, जो यहाँ के जिला पंचायत सदस्य हैं, और यहाँ के मेरे साथ मौजूद हैं ग्राम प्रधान संजय नागर जी। आखिर पूछेंगे क्या ऐसी दिक्कत पड़ गई कि गांव की जो महिलाएं हैं ईंट को फेंकने लगी। क्या प्रधान की दबंगई है, क्या गांव वालों की दबंगई है? पूरा मामला जानने के लिए मैं इस ग्राम सभा में आया हूं। यहाँ ग्राम पंचायत के प्रधान हैं और जिला पंचायत सदस्य पप्पू जी हैं। सबसे पहले पप्पू जी, आपसे मेरा सवाल है कि क्या दिक्कत आ गई कि यहाँ की महिलाएं जो खड़ंजा को उखाड़ने लगी?
मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि जब यहाँ पर रोड, जहाँ पर चक मार्ग था, जो रोड था पहले से बना हुआ है, वहाँ तक रोड पूरा क्लियर है, रोड का काम हुआ है, चालू है काम। उसके आगे उसके आगे जो है चक मार्ग है कि नहीं है, ये लेखपाल को मालूम है, तहसीलदार को मालूम है, प्रशासन को मतलब मालूम है कि ये नापेंगे तो मालूम पड़ेगा कि चक मार्ग कहाँ से है। जहाँ तक क्लियर है वहाँ तक रोड हुआ है। उसके बाद जो आगे रुका हुआ है काम, जो तोड़ा गया, वहाँ पर चरागाह है जो कि सर्व समाज का है, और कब्रिस्तान है, चमार हरजन भाइयों का है। और ये जो है रात को काम हो रहा था, अभी रात को काम हो रहा था तो वहाँ पर गांव के लोगों ने रात को विरोध किए। फिर हम स्वयं आके हमने भी बोला कि भाई अभी काम रुकवा दीजिए, कल सुबह में देखा जाएगा, सब लोग जुटेंगे तो हो जाएगा, क्योंकि प्रतिनिधि होने के नाते कार्य झगड़े न हो, दो पक्षों में विरोध न हो, झगड़े न हो, मारपीट न हो, इसलिए हमने इस चीज़ को बीच बचाव किया। और गांव की जो जनता आई थी, आदमी औरत सब लोग आए थे, जो कब्रिस्तान और और चरागाह यहाँ से जो रोड जा रहा था, वहाँ पर रात को जो काम हुआ था और उसके दिन में भी जो भी हुआ था काम कब्रिस्तान और चरागाह में से, वही यहाँ की जनता आई, गांव के लोग आए और आके औरतें थे, लड़के बच्चे थे, आदमी थे, सब आके वो दोनों साइड में ईंट की दीवार खड़ी की गई थी, बीच में खड़ंजा नहीं था, ठीक है, खड़ंजा नहीं बैठाया गया था, दीवार थी, तो उसमें से वो लोग अपना औरतें आदमी सब तोड़े। और प्रतिनिधि होने के नाते कार्य मुझे भी बुलाया गया तो हम भी आए, लेकिन हमने कुछ बोला नहीं, हमने कुछ बोला नहीं। और इस चीज़ को लेके मुझे फ्रंट पर लाके खड़ा कर दिए, फ्रंट पर कि इन्होंने तोड़वाए, लेकिन इसमें हमारा कोई हाथ नहीं है, कुछ लेना देना नहीं, हम प्रतिनिधि हैं, जनता जहां बुलाएगी वहां हम जाएंगे।
अच्छा पप्पू जी, आपसे मेरा सवाल है, जैसे जो यहाँ की महिलाएं थी, आपके गांव की महिलाएं थी, क्या ईंट उखाड़ना कानून हाथ में लेना उचित था?
उचित तो नहीं था, हम भी समझते कि उचित नहीं था, लेकिन यहाँ पर कब्रिस्तान और चरागाह की बात आई कि यहाँ से रोड लेके जाइए, इसको नपवा दीजिए, नपवा के क्लियर कर दीजिए। नपवा क्लियर करने के बाद गांव के लोग सोचेंगे कि क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। यहाँ पर यही था, उनका आक्रोश यही था।
अच्छा, आपसे यह भी मैं जानना चाहता हूँ, यहाँ के जो प्रधान हैं संजय जी बता रहे थे कि जब यहाँ पैमाइश हो रही थी तो आप नहीं थे, आपके भाई आए थे, यहाँ सहमति जताए थे, तो जब उनकी बात आपको नहीं मानना था तो आपने उनको भेजा क्यों?
आए थे, वो देखे, लेकिन वो जो हमारे भाई आए थे वो मना नहीं किए। यहाँ गांव के लोग आके किए, गांव के लोगों का विरोध था। हमारे भाई तो बोले ये सही है, जाने तो ठीक है, बन जाने दीजिए, लेकिन यहाँ गांव के लोगों का विरोध था, ना कि विरोध हम लोगों का अकेले का था। और इस चीज़ का मालिक हम अकेले नहीं हैं, ठीक है। चौकिया गांव है, पूरे चौकिया गांव के जितने हरजन भाई हैं वो हैं, और चरागाह में सर्व समाज का चरागाह है। तो ये डिसीजन वो लोग लेंगे, हम प्रतिनिधि हो के हम नहीं ले सकते डिसीजन।
अच्छा, आपने बड़ा बढ़िया बात कहा कि चरागाह गांव का है, मैं आपकी बात मान रहा हूँ, लेकिन क्या इस गांव वाले भी विरोध कर रहे हैं रोड के लिए कि खाली हरजन बस्ती के लोग विरोध कर रहे हैं? गांव तो सबका है, ग्राम सभा सबका है, तो आप बताइए अगर 10 20 50 100 लोग विरोध कर रहे हैं, बाकी नहीं विरोध कर रहे हैं, तो ये बताइए इसमें क्या मामला है?
तो यहाँ के लोग रोड चाहिए, वो विरोध क्यों करेंगे? वो अच्छा चाहेंगे कि उनका रोड चला जाए, उन वो अच्छे से उनके घर तक गाड़ियाँ जाए, रोड जाए। और आपको बता दूं, और एक तरफ से रास्ता है जाने के लिए, ऐसा नहीं कि एकदम रास्ता नहीं है जाने के लिए। रास्ता आज के दस साल पहले नहीं था, और हमने अपने चेक में से रास्ता दिया थोड़ा, मतलब जो भी रहेगा, दोनों तरफ हमारा खेत था, दोनों तरफ से हमने उसमें दिया। अब रोड कितना था कितना नहीं था, लेकिन हमने बढ़ा के दिया, वहाँ से करके लेके आया। और लेके आते समय उस समय आज के दस साल पहले, दस बारह साल पहले मैंने गालियाँ बहुत खाया इसी गांव को रोड देने के लिए। इतनी गालियाँ खाया हूँ कि जो लोग कुछ यहाँ पर थे, लोग नाम नहीं ले सकता कि वो लोग गाली दे रहे चिल्ला चिल्ला, किसको रोड चाहिए, आए यहाँ। लेकिन कोई उस समय बोलने नहीं आया। उस समय पप्पू भारती कुछ नहीं था, समाज सेवी था, लेकिन उस समय गाली मैं अकेले खाया हूँ। कोई आया नहीं बोलने के लिए कि यहाँ से रोड जाएगा। हमारे पीछे कोई खड़ा नहीं थे, खाली एक साहब लाल प्रधान थे, वही खड़े थे कि हाँ भाई रोड जाएगा, यहाँ से रोड लेके जाएंगे, गांव वालों के लिए रोड नहीं है, लेकिन गांव वालों तक के लिए रोड हम लोगों ने पहुँचाया है, गांव तक रोड गया है। अभी मामला खाली कब्रिस्तान और चरागाह का लेके फंसा है कि यहाँ से जाएगा, नाप के पहले क्लियर करे कि ये कितना है। जो पंद्रह बिस्सा यहाँ पर पंद्रह बिस्सा कब्रिस्तान है और चरागाह है, इस चीज़ को क्लियर कर दे, उसके बाद गांव के लोग डिसीजन लेंगे। इसको डिसीजन ये सब हम नहीं ले सकते।
आपसे मुझे और यह जानकारी लेना है, जैसे जो बता रहे हैं चरागाह में बीचों बीच रास्ता गया है, खड़ंजा का निर्माण किया गया है, वो तो नक्शे में नहीं है, लेकिन पूर्व प्रधान द्वारा ये बनवाया गया है, क्या उचित है?
जो शॉर्टकट में ले लीजिए। ये खड़ंजा ये खड़ंजा बीटीसी द्वारा बैठाया गया।
तब आप लोग विरोध नहीं किए।
अभी ये बीटीसी से पूछे खड़ंजा कौन बैठाया है, क्यों बैठाया, कैसे बैठाया। अभी उस समय गांव के लोग विरोध किए कि नहीं किए, हम कोई पद पर नहीं थे, हम समाज सेवी थे और हम क्षेत्र में रहते थे। यहाँ यहाँ खड़ंजा जब बैठा था हमें मालूम भी नहीं था। बस।
बहुत बहुत धन्यवाद। इस वक्त जिला पंचायत सदस्य जो हैं वर्तमान के यहाँ पप्पू जी बयान दिया और यहाँ हमारे साथ प्रधान, मैं उनसे भी पूछूंगा आखिर क्या दिक्कत आ गई, ये जो पैसा लगा हुआ है जनता का पैसा, ऐसा क्यों बर्बाद कर रहे हैं आप, क्यों दिक्कत है, ये बताइए क्या दिक्कत?
मैं स्टार्टिंग पप्पू भारती जी के इंड से कर रहा हूँ। पप्पू भारती जी ने जो कहा कि रास्ता ये अपने खेत में से दिए हैं, वो उस चीज़ के लिए मैं सहमत हूँ और मैं इनका आभार भी प्रकट करता हूँ। और हमारा भी वहाँ से लगभग लगभग नुकसान हुआ है, हम भी उसमें जो है कि चकरोड के लिए रास्ता दिए दिए। इसके बाद मामला यहाँ यह फंसा हुआ है कि चारागाह में, अगर चारागाह में रास्ता नहीं जा सकता तो पानी की टंकी की स्वीकृति कैसे हो सकती है। और दूसरी चीज़, हमारे पास यह प्रमाण है कि उस पर जो है खड़ंजा मरम्मत बहादुर के खेत से कब्रिस्तान तक खड़ंजा मरम्मत का एप्लीकेशन कार्य योजना में डाला गया है। अगर खड़ंजा उस पर नहीं था या नहीं है तो फिर कोई आदमी या कोई भी प्रधान उस पर खड़ंजा मरम्मत कैसे कर सकता है। दूसरी चीज़ कि यह जो रोड हम हम लोग बता रहे हैं, यह एक सौ छः सौ इक्कीस नंबर ये चकमार्ग है और ये एकदम टच होता है लास्ट the end, last छोर तक, बहादुर के खेत तक ये जाता है और वहीं से सीधा एक पिच रोड खड़ंजा जो है लगा हुआ है कब्रिस्तान के भी आगे, कब्रिस्तान में होते हुए वहाँ है। और पप्पू भारती जी ने जो कहा कि इन लोगों के लिए और रास्ता है, और वास्तविकता यही है कि इन लोगों के इस रास्ते के अलावा कोई भी रास्ता नहीं है। और ये रह गया ये चारागाह की बात, तो हम मैं इस चीज़ को साबित कर सकता हूँ कि पप्पू भारती जी भी पहले इस चीज़ को के लिए सहमत थे और बीच में क्या हुआ हमें नहीं पता। और ये पप्पू भारती जी इस मतलब उस समय थे जब ये रोड टूट रहा था, उस समय पप्पू भारती थे। जहाँ ये रोड रोड टूट रहा है ये निषाद बस्ती है और इनका मकान यहाँ से करीब 300 मीटर की दूरी पर है और सारे इनके कौम के, इनके कास्ट के सारे लोग इनके साथ आए हैं और आने के बाद सारे लोग तोड़ रहे हैं और ये खड़े हैं।
अच्छा, आपसे मुझे यह जानना है कि जैसे जब एक खड़ंजा यहाँ जो इंटरलॉकिंग का आपने बॉर्डर बनाया था जो तोड़ा जा रहा था, ये जनता का पैसा है, लेकिन क्या गांव की पूरी जनता मिलकर उसको उखाड़ रही थी?
नहीं, पूरी जनता मिलकर नहीं उखाड़ रही थी। इसमें सिर्फ और सिर्फ रेवतीपुर हरजन बस्ती के कुछ महिलाएं बच्चे जो है कि आकर तोड़े और पूरी इसमें इस गांव इस गांव इस गांव में अटघरवा के भी लोग थे। इस गांव में जो है यादव भी हैं लगभग डेढ़ सौ और ठाकुर भी हैं लगभग सत्तर लोग और निषाद हैं लोग एक सौ पैंसठ लोग और ये विश्वकर्मा समाज के हैं और इसके बाद प्रजापति समाज के हैं। एक घर वो हैं मतलब पंडित और इनके अलावा और बकिया कोई भी किसी भी कास्ट का एक भी आदमी नहीं आया। और ज़्यादा से ज़्यादा सत जितनी भी जन जनसंख्या यहाँ आई थी उस जि, जिस जितनी भी यहाँ पर आए थे उसमें से सत्तर परसेंट में यह मान लीजिए कि लगभग लगभग साठ परसेंट रेवतीपुर के ही थे, दस परसेंट हरजन बस्ती के ही अटघरवा के और पचघरवा के रहे होंगे। यादव लोग आए थे लेकिन तोड़ने के पक्ष में नहीं, वो लोग सब लोग आए थे और यहाँ वीडियो भी है उनका हमारे पास और वो लोग आए, हम लोग हम हमने सोचा कि पहले यहाँ चलकर एक पंचायत कर लें, लेकिन यह सुबह सा, सात से साढ़े सात बजे की घटना है ये।
अच्छा ये बताइए, ऐसा क्या दिक्कत पड़ गया कि वो लोग तुरंत तोड़ना चालू कर दिए?
हमें इस बारे में कुछ नहीं पता, हम गांव में भ्रमण करके आ रहे थे, यहाँ पर आकर देखा तो सारे लोग तोड़ रहे हैं और इस पक्ष से उस उस पक्ष से दोनों पक्ष से लड़ाई न हो जाए इसलिए हमने सारे लोगों का हाथ पैर ही जोड़ा कि भैया इस समय दंगा न हो या किसी प्रकार का मारपीट न हो, नहीं तो सबसे पहले हम ही बेधे जाएंगे, लोग समाज यही कहेंगे कि प्र, एक प्रधान प्रतिनिधि के पति के हाँ उसकाने से सब हो गया।
उस्काने से सब हो गया। इस वक्त मैं आपको बता दूं, इस ग्राम सभा की महिलाएं भी हैं और निषाद भी हैं, यहाँ पूछूंगा। ये बताइए, ऐसा क्या दिक्कत पड़ गया कि ये खड़ंजा रुक गया?
पप्पू भारती तोड़वाया खड़ा होके।
अच्छा, पप्पू भारती जी, पप्पू भारती जी, पप्पू भारती जी कह रहे हैं हम यहाँ आए थे लेकिन हम तुड़वाए नहीं हैं, तो कैसे आपको क्या वो यहाँ कह रहे थे क्या पप्पू भारती जी तोड़िए?
पूरा खड़ा हन, औरत लेके पूरा खड़ा हन, तोड़त हन।
कहले भी हवन कि
कहले भी हन कि।
क्या कह रहे थे?
कहले हैं कि दोनों साइड का तोड़ो। हाँ, जनता लोग तोड़िए, आप बच्चों औरत लोग तोड़िए, दोनों साइड का तोड़िए।
जितना खड़ंजा था पहले का वो भी उपरवा दिए और वो भी तोड़वा दिए।
अच्छा, आप लोग से मुझे यह जानकारी लेना है, जैसे यहाँ जो खड़ंजा उखाड़ रहे थे, आपके बिरादर भी थे कि क्या यादव थे, उसमें कौन कौन थे?
यादव नहीं, उन्हीं के जात है हरजन लोग। आठ घरवा चौकियाँ रेवतीपुर।
बस यही दिक्कत है। अच्छा ये बताइए, जैसे जो बन रहा था इंटरलॉकिंग, इससे कितना फायदा होता है?
हाँ हाँ, तो वह वह कुल किए आके पप्पू भारती भी थुआ कहिए। हाँ
खड़ा होकर तोड़वले हुआ।
कौन तोड़वाया है?
हाँ।
कितने बार टूटा है यह?
दो बार आगे, फिर तीसरा बार ये टूटा है। जब रात हाँ, तीसरा बार जब रात का थन बना, तीसरा बार ही टूटा है।
तीसरा बार? अच्छा, बता रहे थे पप्पू जी कह रहे थे रात में काम कराने की क्या दिक्कत है?
वह दो बार दिन के तोड़ रहे तब रात में वो भला तब तोड़वा फिर। हाँ, फिर अपना बात बोला।
कौन कहा था बनाने के लिए?
पप्पू भारती देख के गए थे, ब- बोले बनाओ, फिर बाद में तोड़वा दिए आके सुबह में। हाँ, बनवाने के लिए आप बोल के गए थे।
अच्छा।
दो बार दिन एक बनल है, तोड़वाए रहे दिन दो बार।
अच्छा, इस रोड से कितने लोग आते हैं?
सब पूरे गांव आता है, वो भी आते जाते हैं भैया, सब आते हैं।
कहाँ कहाँ आते हैं?
बस सेवा के तीरे तक आते हैं, घाटे मैं मैं घाटे तक
आते हैं। हाँ, घाटे तक के भी जाते हैं, सब जाते हैं, ठीक है, पूरा सब जाते हैं, एक ही गांव नहीं, मई घाटे तक का आदमी आते हैं, ठीक है।
यहाँ मतलब और कोई रास्ता नहीं है?
नहीं है, हम लोग के कहीं रास्ता नहीं है। नार बढ़ जाता है, हमारे लोग का बच्चा कहाँ जाएंगे, कहाँ से कैसे पार होंगे, बारिश हो जाती है तो।
आप लोग आते जाते वैसे हैं।
खड़ा होके साहब, खड़ा होके तोड़वना पप्पू भारती। पप्पू भारती खड़ा होके जौन की लेके सब्बल फरसा जौन कुदार लेके पूरा बस्ती भरे के मेहरारू लेके आके लड़का सब तोड़वना।
अच्छा ये बताइए, पप्पू जी कह रहे हैं कि रोड बनवाने के लिए वो अपना जमीन दिए हैं खड़ंजा।
उहाँ न देना जमीन इहाँ
अगर उनको रोड रोकवा, मेरी बात सुनिए, अगर उनको रोड रुकवाना होता तो यहाँ वहाँ भी नहीं बनने दिए होते।
तू तो उनके जाए आवे के तब न बनवना साहब, अपने दुआरे उनके जाए के तब वो अपने दुआरे बनवना। हमहन के तेहर जाए के हो तो हमन के
खुदा नहीं
अच्छा, सब लोग यही रास्ता है, यही रास्ता है
बस यही रास्ता है, साहब, एक ही रास्ता है हम लोग के आने जाने के लिए, एक ही रास्ता है साहब।
पप्पू अपना गांव का समाज ही ना बोला लतन तो कुछ नहीं हुआ, तब समझ के रह गया लतन। पप्पू भारती इनके गांव को जिला बनाया था हम लोग कि चलो भाई कौनो गाँव हाँ हाँ, हम लोग बनाए थे कि चलो
जिला पंचायत बनाया।
उनके गाड़ी लेके जाए आवे के साहब तब अपने दुआरे बनौले हुआ रोड, हमहन के ना बनावे देते हुन।
लिए हम लोग
अपने कहना कि बनावा साहब, फिर आके तोड़ देना, तोड़वा देना।
नहीं दिए पप्पू भारती।
अच्छा, कौन बनवाया था?
पहले यह बनौले हूँ ओहर, और अब जवन हो कि तोड़वावत हूँ, वो रास्ता चनरजीत बनौले हूँ।
हाँ। अच्छा।
हाँ, हमन के रास्ता नहीं हो।
तो, तो जब ये टूट रहा था रास्ता, आप लोग कहाँ थे?
हम लोग रहे, सब लोग, हम लोग
हम लोग नहीं बोले, उन लोगों के एकदम बात नहीं किए हम लोग।
भी छोड़ के मैं रखा हूँ सब बल, जैसे तोड़ रहे थे हम सब बल रखा हूँ, अभी दिखा दे सकती हूँ, मैं छोड़ लिया हूँ, ठीक है।
लेकिन यहाँ के जो प्रतिनिधि हैं, जिला पंचायत सदस्य हैं पप्पू जी, वो कह रहे थे मैं विरोध नहीं कर रहा था।
हाँ। नहीं तो पप्पू भारती भी खड़ा होकर बोले कि उखाड़िए, सबको बोले, पूछो कितना के जने से पूछेंगे।
ये बहुत बड़ा आरोप लगा रही हैं आप।
हाँ हाँ,
और डंडा
हाँ?
हकीकत है सर, हकीकत है, हम भी अपने कान पे सुने थे।
अच्छा, आप सुने थे?
हाँ।
क्या कह रहे थे?
कहे तोड़ो,
इधर के उखाड़िए, उधर के उखाड़िए, सब उखाड़िए।
अच्छा,
हाँ।
इस वक्त यहाँ पे, इस वक्त यहाँ पे हम नई बाजार चौकिया में हैं। मैं आपको बता दूं, यहाँ के जो जिला पंचायत सदस्य हैं पप्पू जी, इसके पहले जब खड़ंजा बन रहा था उन्होंने अपनी ज़मीन दिए थे खड़ंजा में, लेकिन यहाँ की जो महिलाएं हैं आरोप लगा रही हैं कि पप्पू जी खड़ा होकर तुड़वाए हैं। और मैं आपको बता दूं, बता रहे हैं कि वो हरजन बस्ती के ही लोग यहाँ आकर तोड़े थे, लेकिन पप्पू जी बता रहे हैं कि उसमें यादव भी आए थे। फिलहाल ये जांच का मामला है, फिलहाल यह जो तोड़ा है उसके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए, क्योंकि यह जनता का पैसा है। जनता का पैसा अगर नुकसान होगा तो उसके ऊपर कार्रवाई होना चाहिए। फिलहाल मैं उस गांव में भी जाऊंगा, उस महिलाओं का बयान लूंगा कि आप लोग क्यों खड़ंजा तोड़े, क्या दिक्कत थी उस रोड से। अच्छा ये बताइए, आप लोग क्या दिक्कत था और खड़ंजा क्यों उखाड़ रहे थे, क्या मामला है?
ये खरंजा ऐसे बदे उखाड़ते हम लोग का बच्चा जब मर जाते हैं ना तो उसमें गाड़ने नहीं देते हैं।
अच्छा, क्या कहते हैं वहाँ जब जाते हैं आप लोग?
उसको हटा देते हैं, झगड़ा करते हैं और चमार सियार बोलते हैं और उसके बाद कहते हैं इसमें से रोड ले जाब हम, और जबरदस्ती रोड ले जाते हैं और मुर्दहानी है। और ये लोग हम लोग का नहीं, सारे सारे बस्ती का, सारे गांव का है सब। हाँ।
अच्छा ये बताइए, आप लोग वहाँ गई थी, खाली हरजन बिरादरी थी कि और लोग उससे आपके साथ गए थे?
हाँ, वो सब बुलाए।
नहीं, आप लोगों के साथ में कौन कौन?
पूरा पूरा गांव, पूरा ठकुरान, पूरा मलहान, पूरा अहिर ठाकुर मलाह सबके बुलौले रहना। हाँ, सबके बुलौले रहना।
अच्छा ये बताइए, ये बताइए आप वहाँ जब आप गई थी, आपके ही बिरादर थे कि और लोग गए थे खड़ंजा उखाड़ रहे थे?
नहीं, अपन बिरादर खाली चमार हमने गल हैला खाली।
खाली आप लोग गए थे?
अपन बिरादर गल हैला हमने।
अच्छा, आप लोगों से दिक्कत क्या था?
दिक्कत का है ना, दिक्कत है हमने के मुर्दा गाड़े के मुर्दा गाड़े ना देत हुआ।
क्या कहते हैं?
अपन, अपन मिल के हमने आ, सड़क बनावत हुआ तो हमने
क्या कहते हैं? एक एक लोग बोले, क्या कहते हैं?
जबरदस्ती से सड़क बनावत हुआ।
जब वहाँ जाते हैं क्या कहते हैं?
हैं? और राती के चोरी चोरी से बनावत हुआ, हमने ऊपर ले अइला पर के वो फेंक दे।
अच्छा, क्या कह रहे थे आप रात में उखाड़, रात में?
रात में वहाँ पे जोड़िया हो रही थी तो हम लोग को पता चला, तो हम लोग गए, सारी औरतें हम लोग मिल के, हमारी ज़मीन है, हम लोग जाके उस खड़ंजा उखाड़ दिए। तो वहाँ पे चमार सियार बोलने लगी, हम लोग का वो वहाँ पे गौचर पूरे गांव का है और हमारा मुर्दहानी जो कब्रिस्तान बोला जाता है वो हमारा ही है, सिर्फ चमारों का।
अच्छा, अच्छा, आप कह रही हैं, मुझे ये भी आपसे जानकारी लेना है, जब वो बीच रास बीच चरागाह में से जब खड़ंजा बन रहा था तब आप लोगों ने विरोध क्यों नहीं किया? नहीं, आपने क्यों विरोध नहीं किया आप सब?
वो विरोध हम लोग किए थे।
तब किए थे?
हाँ, तब किए थे।
बन कैसे गया खड़ंजा वो?
वो जबरदस्ती बनवाए हैं।
कौन बनवाया है?
संजय ही बनवाए हैं।
मेरी बात आप सुनिए, मैं आप लोग जो चरागाह में बीच रो बीच मतलब तिरछे बना हुआ तो कौन बनवाया है?
संजय बनवाला, संजय।
वो जो पहले का खड़ंजा वहाँ बना हुआ है,
पहले वाला
पहले वाला कौन बनवाया था? पहले वाला कौन बनवाया था, नाम बताइए आप लोग।
संजय बनवा बताओ।
पहले वाला वो तो अभी प्रधानी जल्दी में हुए हैं, तो पहले के कितने पहले है पुराना वो?
पहले हुआ तब जब पहले उ ना बनत रहल तो भाई उतना रोड दे गल है कि जइहन अइहन तो फिर जबरदस्तियन बनवौना है, रात रात में बनवौना है। संजय नागर संजय प्रधान होके बनवौना है जबरदस्तियन।
सुनिए, आप लोगों से मुझे एक ही बात जानना है, जैसे जब वो बीच रास्ते बीच में से खड़ंजा बना हुआ पुराना वाला, तब आप लोग ने विरोध क्यों नहीं किया?
विरोध किया है, विरोध तभी तो खड़ंजा बन के रुक गया है। तो संजय जबरदस्ती बनवा रहे हैं ना।
संजय के कार्यकाल की बात नहीं कर रहा हूँ, उसके पहले जो खड़ंजा बना हुआ है बीच चरागाह में से, तो आप लोग तब क्यों नहीं विरोध किए? वो भी तो
चारागाह से हम नहीं, हम मुर्दहान के मालिक है ना, हम मुर्दहान से मना कर रहे थे कि मुर्दहान में से रोड नहीं जाएगा। संजय रात रात को रोड बनवा रहे हैं।
मैं आपकी बात समझ रहा हूँ, रात रात को रोड बनवा रहे थे, आप लोग विरोध किए, लेकिन आप लोग से मुझे यही जानना है कि जो बीच रास्ते में से चरागाह में गया है वो इनके प्रधानी में नहीं, सुनिए, इनके प्रधानी में नहीं है, इसके पहले के जो प्रधान थे या उसके पहले जो प्रधान थे उनके द्वारा यह बनवाया गया है, क्योंकि इनके द्वारा नहीं बनवाया गया है वो, तब आप लोग क्यों नहीं विरोध किए?
हाँ हाँ हाँ। हमको ना पता है, पूछ लीजिए।
नहीं, तब आप लोग क्यों नहीं बोले?
तो मान मर्जियन से वो रोड दिएगा ना।
अच्छा सर, आपसे मुझे जानकारी लेना है, जो पहले का नज़दीक कैमरामैन जी, जो पहले का वो रोड वहाँ बना हुआ है चरागाह में, तो आप लोग विरोध नहीं किए?
जी। ऐसा है ऐसा है कि वो जिसके भी कार्यकाल में बना हुआ हो, लेकिन अगुवाई इन्हीं लोगों की थी, क्योंकि नेता प्रवृत्ति के आदमी हैं और जैसा चाहते हैं दबंग प्रवृत्ति के हैं, जैसा चाहते हैं वैसे करवाते हैं सब लोग। इनके डर के मारे कोई बोलता नहीं था। अभी फिर जब एक किनारे से करके और इन लोगों के अगल बगल का ही खेत है और जो कि खेत वाले भी दो दो लाठा उसमें जोते हैं, ठीक है, दो दो लाठा जोते हैं। गांव को वालों का यही कहना था कि एक साइड से ले जाइए, लेकिन ये इतने दबंग आदमी है कि मैं यहीं से ले जाऊंगा, और फिर वहाँ से दो लाठा छोड़ के वहाँ से रोड बनाते हुए ले जा रहे हैं।
अच्छा, आपसे यह बताइए, आप जैसे जो खड़ंजा वहाँ जो बॉर्डर बना था सीमेंट का, जो सीमेंट उखाड़ के फेंक रहे थे ईंट, ये जनता का पैसा है, लेकिन जो महिलाएं उसको उखाड़ के फेंकी हैं, क्या सही की हैं गलत?
ठीक है जी। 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 देखिए सर, जब अवैध कोई अवैध चीज़ होगा ना, अगर महिलाएं फेंकी हैं या कुछ भी है, गांव का पूरे गांव का है ना, तो उसके बारे में उनको भी सोचना चाहिए, गलत है कि सही है। रात को अवैध तरीके से वो बनवा रहे हैं सड़क, उनको उनसे क्यों नहीं आपने पूछा कि क्यों बनवा रहे हैं?
मैंने उनसे बात यह पूछा, लेकिन आपसे मैं यह जानना चाहता हूँ, मेरी, मैं एक मिनट, मेरी बात, मैं आपसे जानना चाहता हूँ, आप लोग पुलिस का सहारा क्यों नहीं लिए, क्यों अपने हाथ में आप प्रशासन लिए?
जी। आपने आपको ये पूछना जी जी जी। जी। पुलिस का साथ बिल्कुल, मैं मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए। पहले प्रशासन को आगाह किया गया, प्रशासन आया, रुकवाया रात को, उसके बावजूद ज़बरदस्ती बनवा रहे हैं, तो उसके बाद बताइए क्या किया जाए? जब प्रशासन भी साथ नहीं दे रहा तो आदमी क्या करेगा?
अच्छा, प्रशासन भी आपका साथ नहीं दे रहा है,
सर हम लोग बुलाएं, प्रशासन रोक के गया, फिर ज़बरदस्ती नेता पर दबंग आदमी है, सब लोग डरते हैं, बनवा रहे हैं, कोई क्या करेगा?
लेकिन मैं आपसे, मेरा आखिरी सवाल है और लास्ट है, मैं यही जानना चाहता हूँ, जो ईंट उखाड़ के फेंका गया है, प्रशासन हाथ में लिया गया कि नहीं?
जी जी बताइए। जी जी। सर अगर वो अवैध, देखिए उधर ऐसा महिलाएं पूरे एक, कोई व्यक्ति एक नहीं किया है, उसमें पूरे गांव रहे हैं,
लेकिन चाहे जो किया गलत हुआ ही नहीं।
गलत कैसे, उसको गलत कैसे मान लिया जाए? कैसे मान लिया जाए गलत उसको सर? कैसे गलत मान लिया? अगर गलत कैसे मान लिया जाए? पूरे गांव की संपत्ति है, उसमें गांव के वो भी हैं, क्या गलत है? वो मुखिया है ना, उ- उनको उनको ये पता होना चाहिए कहाँ निर्माण करवाना कहाँ नहीं करवाना है।
बताइए, जो उखाड़ा गया है सही उखाड़ा गया है?
वो रात में बनना सही है, ये बताइए।
नहीं, वो रात में बनना गलत है, लेकिन जो उखाड़ा गया वो सही है।
जी बिल्कुल सही है।
वो सही है?
सही है, बिल्कुल सही है।
अगर सुनिए सर, अगर रात में बनवाना सही है तो वो उखाड़ना भी सही है।
उखाड़ना सही है।
जी।
आप लोगों का राय
में बनवाना सही है तो उखाड़ना भी सही है। जी।
यहाँ के जो लोग अच्छे बताइए भैया, आप ही बताइए, जो घटना हुई है सही हुई गलत हुई?
सही हुई है।
सही हुई है।
हाँ।
अच्छा, वहाँ जब गए थे तो खाली हरिजन बिरादरी लोग गए थे और कास्ट उसमें गए थे उखाड़ने?
नहीं, हरिजन भी बिरादरी गई थी और कास्ट भी गए थे। हाँ, जो हम यादव लोग आए तो धमकी देने लगे कि बनेगा, आप लोग क्यों रोक रहे हो, बनेगा ये चमासिया।
कौन बोल रहा था, क्या बोल रहा था?
एक कमलेश यादव बोल रहे थे कि किसके भोसड़ी वाले का औकात है कि रोड नहीं बनने देगा, किसके चमार का औकात है कि रोड नहीं बनने देगा।
गाली भी दे रहे हैं?
जी, गाली दे रहे थे।
तो आपके पास प्रूफ है?
जी, रिकॉर्डिंग है मेरे पास।
गाली वाला रिकॉर्डिंग है?
जी जी, रिकॉर्डिंग है।
क्या आप
हाँ हाँ जी, हाँ, गाड़ी देना कि भोसड़ी वाला कमर रोड ना बना देगा।
किसके औकात है कि नहीं?
हाँ, किसके औकात है कि रोड ना हाँ।
गाली दे रहे थे। सब लोग थे, आप भी थे?
और का मेहरारू भी चमार हमने के बोले चमाई ना आया, यहाँ खड़ंजा उपारा थी, औरत भी गाड़ी देले है।
मारे बदे हम लोग के हमने खड़ा होके देखत हैला, हमनो
गाली बकती रहनी, अंड बंड गाड़ी देती रहनी, हमनों के भी उल्टा सीधा।
तो औरत रहनी कि लड़कन के मारे के तैयार हो गई, कितना हथियार चोरा के धैले हनी।
फांसी उठा के धै देहनी।
दमन कहा तो रात में काहे चोरी करे लगना?
ये बताइए क्या आपका?
हम लोगों की ज़मीन है, हाँ, जो ज़मीन है हम लोग उसके मालिक हैं, ठीक है। पप्पू भारती जिला पंचायत है, उस ज़मीन के वो अकेले मालिक नहीं है, पूरा गांव मालिक है। तो हम लोग को गलत लगा, हम लोग जाके सड़क को उखाड़ के फेंक दिए।
आप लोगों को गलत लगा इसलिए उखाड़ के फेंक दिया।
हम लोग जब मना कर रहे हैं और रात रात को चोरी चोरी जुड़वा रहे हैं ग्यारह बजे रात को, तो हम लोग को गलत लगा तो हम लोग तोड़ के फेंके हैं, पूरा गांव गया था।
बाकी कोई दिक्कत नहीं है?
नहीं, कोई दिक्कत नहीं। और मारने पीटने माँ बहन की गाली दे रहे हैं, भगाने दे रहे हैं, ये चमार साले आए तुड़वाने, हम इनको काट किसी जगह गाड़ देंगे। ये सब संजय नागर कह रहे थे, और कौन कह रहा था?
कौन कह रहा है? कौन कह रहा है? बहुत बड़ा आरोप लगा रही है।
यस।
आपके पास प्रूफ है?
प्रूफ क्या है, जब उस जगह क्या हम लोग रिकॉर्डिंग कर रहे थे, वीडियो रिकॉर्डिंग है।
आपके पास है वीडियो रिकॉर्डिंग?
हाँ, हाँ है।
तो आप सब लोग गई थी?
सब लोग, सब लोग गए थे। हम लोग
क्यों नहीं जाएंगे? हाँ, क्यों नहीं जाएंगे? हम लोग कहा हम लोग जाएंगे नहीं।
गाड़ी में लाइन बहुत गंदी गंदी दे रहे हैं सर। हाँ, समार सियार सब रिकॉर्डिंग भी है।
हम लोग हम लोग ही मालिक है ना।
एक एक लोग बोलिए भाई, एक एक लोग बोलिए।
पप्पू भारती का कौनो दोष ना है।
हाँ?
हाँ, पप्पू भारती का कौनो दोष ना है। ऊ कत्तो ना गाल हुआ, ऊ का ना के उसे कुछ ना कहले हुआ, हमने ऊपर ले है, हमने गाल है, पूरा बस्ती भर हमने मेहरारू गाल है, उनकर कौनो दोष ना है। हाँ, उनकर कौनो दोष ना है।
पप्पू जी के कोई नहीं है।
फंसावा नहीं, उनके इल्जाम लगावल जाता खाली फंसावे बदे। हाँ, खाली उन्हें इल्जाम लगावल जाता फंसावे बदे, उनकर दोष ना है।
हमन का उठा के संजय नागर
और का फरसा रमा।
कौन रखवा दिया?
संजय नागर, जब संजय नागर से कहा गया तो कहते कि हम किससे किससे पूछने जाएंगे, उनका अधिकार नहीं है, गांव के मुखिया है ना, वो पूछ के दे नहीं सकते हैं हम लोग का औजार दे नहीं सकते हैं।
इस वक्त मैं ग्राम सभा में मौजूद हूँ। यहाँ के दोनों पक्ष महिलाओं का मैंने बात ली, लिया हूँ, वीडियो में रिकॉर्ड है। दोनों पक्ष अपनी बात रखिए। फिलहाल ये जांच का मामला है। ऐसे हमारे न्यूज़ चैनल को आप देखते रहिए AZAD VIP NEWS को, जनपद जौनपुर। जय हिंद, जय भारत।